ओन एन ओन डाइबा लाइफ मधुमेह रहिद सिंदगी की और डाइबटीज के क्षेत्र में एक आवशकार आएए इस डाइबटीज को संखेप में जान लेते हैं डाइबटीज मेलाइटिस या मधुमे एक चयाप चयी विकार है जो इनसुलिन स्राव की गरबड़ी या इनसुलिन प्रक्रिया में गरबड़ी या फिर दोनों ही वज़ों से होता है डाइबटीज पैंक्रियास का विकार है पैंक्रियास इनसुलिन नामक एक पदार्थ को खून के अंदर रिलीस करता है जिससे शरीर को ग्रहन किये गए खाद्य पदार्थों में से शरकरा वा काबो हाइड्रेट्स को ग्रहन करने में मदद मिलती है डायबिटीज कोई बिमारी नहीं है बलकि एक चयाप चयी विकार है किसी विक्ति को जब डायबिटीज होता है तब या तो उसके पैंक्रियास इंसुलिन बनाते ही नहीं है या फिर अपरयाप्त मात्रा में इंसुलिन बनाते हैं या फिर इंसुलिन बनता तो है परन्तु ठीक तरीके से अपना काम नहीं कर पाता डाइबिटी से होने वाली कई गंभीर परिशानिया हैं जैसे विदे रोग, पैरों में संक्रमा, लेंगिक समस्याई, अल्जाइमर रोग, स्ट्रोक, मसूरों के रोग, सुनने में दिक्कत, स्नायू रोग, घाव का देश से भरना, दृष्टी दोश, किड्नी वब्लैडर फ इत्यादी एशिन इंडियन फिनोटाइप, जिसमें HbA1c का काउंट बढ़ जाता है एशिन इंडियन फिनोटाइप में BMI कम होने के बावजूद भी कमर का घेरा काफी ज़्यादा हो जाता है पेट का मोटापा, नियूंतर एडिपोनेक्टेन, उच सी रियक्टर प्रोटीन स्थर इत्यादी की वच्छे से भारतियों में इंसुलिन प्रतिरोध बढ़ जाता है आएए हम इस HBA1C को समझ लेते हैं जब आप अपने शुगर की जांच कराते हैं जो उस जांच के वक्त का ही होता है जबकि HBA1C के जांच में आपको दो तीन महीने के औसत स्थर का पता चलता है इसे glycated hemoglobin या A1C भी कहा जाता है A1C शरकरा युक्ट होकर परिवर्तित हो गया एक प्रकार का hemoglobin है जब शरीर शरकरा को प्रोसेस करता है तब रक्त प्रवाह में मौचूद शरकरा स्वभाविक रूप से लाल रक्त कन के एक प्रोटीन के साथ जुड़ जाता है लाल रक्त कन की उम्र करीब 8 से 12 हफ़तों की होती है इसलिए HbA1c का मापन इस अवधी के आसद शुगर लेवल को दर्शाता है बिना डाइबिटीज वाले किसी वेक्ती में ब्लड शुगर लेवल समानने था एक जैसा रहता है अर्थात खून में मौझूद प्रोटीन में ज्यादा ग्लुकोस सनलग्ण नहीं होते HbA1c लेवल अपेक्शाकरत रूप से कम होता है क्यूंकि वे ग्लुकोस को रक्त से बाहर करने में सक्षम होते है लेकिन डायबिटीज ग्रस्त लोगों में शरीर शरकरा को रक्त से बाहर करने में सक्षम नहीं होता है और परिनाम स्वरूप ग्लुकोस खून में ही रह जाता है जैसे जैसे बलड ग्लुकोस का स्तर बढ़ता है वैसे वैसे लाल रख्थ कण में और ज्यादा ग्लुकोस चुड़ते जाते हैं तथा HBA1C का स्तर बढ़ जाता है जिससे डाइबिटी संबंधी तकलीफ बढ़ने का खत्रा होता है HBA1C को कम करके आप इस खत्रे को कम कर सकते हैं इसलिए हर 3-4 महीने में या जब आपके डॉक्टर कहें आपको अपना HBA1C टेस्ट कराना चाहिए आएए अब ये समझते हैं कि डाइबिटीज में आखिर होता क्या है जब आप कार्बो हाइडरेट युक्ट खाना खाते हैं तो वो आपके बेट या पाचन तंत्र में ग्लुकोस या शरकरा के रूप में परिवर्तित हो जाता है हमें अपने आहार में से ग्लुकोस की जरूरत होती है क्योंकि उससे हमें उर्जा मिलती है चीजें जैसे स्टार्च युक्त आहार, शरकरार युक्त आहार, दूद बर डेरी प्रॉड़क्स एवं फनों त्यादी में कार्बो हाइडरेट होता है ये ग्लुकोस फिर रक्त प्रवाह में जाता है और शरीर ये सिंस करता है कि ब्लड ग्लुकोस का स्तर बढ़ रहा है इसकी प्रतिक्रिया में पेट के ठीक नीचे मौचूद एक छोटा सा ग्लैंड जिसे पैन क्रियास कहते हैं इंसुलिन नामक हार्मोन रिलीस करना शुरू कर देता है इस इंसुलिन की मदद से हम अपने क्रहता हार में से उर्जा ले पाते हैं फिर इस ग्लुकोस एवं इंसुलिन को रक्त प्रवाह के जरिये शरीर के हर उस कोशिका तक पहुंचाया जाता है जिसे उर्जा के लिए इसकी जरूरत होती है इसे आसानी से समझने के लिए इन पेशी कोशिकाओं को देखें इन पेशी कोशिकाओं के पास वो इंसुलिन ही है जिसकी वज़े से ग्लुकोस कोशिकाओं के अंदर समाहित हो सकता है ताकि शरीर को उर्जा मिल सके ऐसे समझें कि इंसुलिन इन कोशिकाओं के दर्वाजे पर लगे तालों की चाबिया हैं। जब ये चाबी होगी तभी दर्वाजे खुलेंगे और ग्लुकोस कोशिकाओं के अंदर जा सकेगा। इस प्रकार ब्लड ग्लुकोस का स्तर नहीं गिरता है। लेकिन लीवर के ब्लड ग्लुकोस को रिलीज करके इस ब्लड ग्लुकोस लेवल को कभी भी टॉप अप किया जा सकता है। ब्लड ग्लुकोस बार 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 बारता है और ज्यादा से ज्यादा इंसुलिन पैदा करता है ताकि वो उन बंध दर्वाजों के ताले की चाबी बन कर उस ग्लुकोस को रख प्रभा के जरीए कोशिकाओं के अंदर पहुँचा सके। रक्त शरकरा जब आप्टिमम लेवल पर होता है तब शरीर उत्तम रूप से काम करता है। लेकिन जब बलड शुगर का लेवल बढ़ जाता है तो शरीर ठीक से काम नहीं कर पाता। समान्यता हमारे शरीर के अंदर ही एक साइकल होता है जो शरीर में इंसुलिन एवं ग्लुकोस तरक को संतुलित करता है और ये संतुलिन निर्भर करता है हमारे आहार, पैंक्रियाज एवं लिवर पर. कुछ लोगों में जब ये सिस्टम ठीक से काम नहीं करता है तब उसे डाइबिटीज कहते हैं. डाइबिटीज मुख्यता तीन प्रकार के होते हैं. टाइब वन, टाइब टू, एवं जी डियेम. आइए जानते हैं टाइब वन के बारे में. डाइबिटीज में शरीर में इंसुलिन का निर्मान ही नहीं होता है. ये एक आटो इम्म्यून रिस्पॉंस की वज़े से होता है, जिसमें की पैंक्रियास के अंदर की इंसुलिन निर्मान करने वाली कोशिकाउं को शरीर ने न प्रश्ट कर दिया है. अभी तक ये नहीं पता लगाया जा सका है कि ये कुछ लोगों में क्यूं होता है और अन्य लोगों में क्यूं नहीं होता. कुल डाइबिटीज की आबादी का करीब 10 प्रतिशत टाइब वन डाइबिटीज होता है. ज्यादा करके ये 40 साल से कम की उ प्रतिशत होता है। इंसुलिन अपना कार्य सही तरीके से नहीं कर पाता। लेकिन ये सही वजन वाले लोगों को भी हो सकता है। टाइप टू डाइबिटीज में कार्बो हाइडरिट युकता हार, पेट एवं पाचन तंत्र में सामाने रूप से ही ग्लुकोस में परिवर्तित होता है। फिर वो ग्लुकोस रक्त प्रवाह में जाता है। पैंक्रियाज इंसुलिन का निर्मान शुरू कर देता है, जो ग्लुकोस के साथ रक्त प्रवाह के जरिये शरीर के उन सभी कोशिकाओं तक प्रवाहिद होता है, जिने उर्जा के लिए ग्लुकोस की जरूरत होती है। परंतु, यहां ग्लुकोस किसी भी तरीके से कोशिकाओं में प्रवेश्ट नहीं कर पाता है, क्योंकि उनके दर्वाजों के ताले चर्बी जमा हो जाने की वज़े से अवरुद्ध हो जाते हैं, अर्थात इंसुलिन भी उन कोशिकाओं के दर्वाजों को ठीक से खोल नहीं पाता और इस बचे से शरीर में शुगर लेवल बढ़ता जाता है, इसके प्रतिक्रिया में पैन क्रियाज और ज्यादा इंसुलिन का निर्मान करता है, अथा रक्त शरकरा का स्तर बढ़ने लगता है और इंसुलिन का स्तर भी बढ़ता जाता है, ये स्थिती और भी और पैनक्रियाज और ज्यादा इंसुलिन बनाती रहती हैं। पैनक्रियाज ये काम तब तक करती रहती हैं जब तक वो ठक ना जाएं। और ऐसे में अंतता वो क्षती ग्रस्त हो जाती हैं। टाइप टू डाइबिटीज के लक्षन बड़ी देड से प्रकट होते हैं और कुछ लोगों में तो इसका कोई लक्षन प्रकट ही नहीं होता है। यही कारण है कि टाइप टू डाइबिटीज से ग्रस्त लोग 10 साल तक भी बिना किसी लक्षन के हो सकते हैं। शुगर लेवल ज्यादा होता है। अनकि इसका ठीक ठीक कोई कारण तो ग्यात नहीं है लेकिन ये गर्ब नाल की हॉर्मोन में व्रिद्धी होने के कारण मा और बच्चे को होता है। शुगर नहीं है कि डाइबिटीज वाले लोग बार बार पेशाब करने जाते हैं क्योंकि किड्नी खून के बाद ग्लुकोस को फिल्टर करती है और इसमें बहुत सारा पानी लेती है। जिसके कारण डाइबिटीज वाले लोगों को बार बार प्यास लगती है। उनके पेशाब में बहुत सारा ग्लुकोस होता है, जिससे बैक्टीरिया को पनपने के लिए अनुकूल परिवेश मिलता है। इसलिए अक्सर ऐसे में योनी संक्रमान वखुजलाहट होती है। इसी प्रकार रक्त में भी ग्लुकोस की मात्रा काफी अधिक होती है, जिसकी वजह से ताजे जखमों पर सामान्य से ज़्यादा बैक्टीरिया पैदा होते हैं और जखम भरने में देरी होती है। ग्लुकोस आँखों के आगे लेंस में भी जमा हो सकता है, जिससे लेंस के अंदर का तरल धुमल हो जाता है। इसकी वजह से डाइबिटीज ग्रस्त कुछ लोगों को धुन्दला दिखाई देता है, चुंकि ग्लुकोस शरीर की कोशिकाओं में पहुंची नहीं पाता, जिससे की शरीर को उर्जा नहीं मिल पाती है और परिनाम स्वरूब डाइबिटीज वाले लोगों को ज्यादा ध खकान महसूस होती है और वो अपने दैनिक कारियों को करने में भी असमर्थ महसूस करते हैं, लेकिन वहीं दूसरी ओर शरीर को काम करने के लिए उर्जा की निरंतर जरूरत होती है, ऐसी स्थिते में उर्जा पाने के लिए शरीर अपने अंदर संग्रहित वसा को तोड़न शुरू कर देता है और यही कारण है कि diabetes में शरीर का वजन कम होने लगता है इस प्रकार diabetes के मुखे लक्षणों पर एक नज़र डालें तो वो हैं बार-बार पेशाब के लिए जाना ज्यादा प्यास लगना योनिस संक्रमन एमम खुजलाहाट जखम का देर से भरना धुनले द्रिश्टी होना थकान महसूस करना एमम बजन में कमी होना डाइबालाइफ diabetes केर के क्षित में एक आविशकार है डाइबालाइफ लसुन के अंदर मौजूद stabilized alicine पर आधारित है लसुन को एक चमतकारी औशदी के रूप में जाना जाता है लसुन का इस्तिमाल प्राचीन काल से होता रहा है और ये इलाज एवं रक्षा के लिए इस्तिमाल किये जाने वाले पौधों में से है जिसका लिखित प्रमान है लसुन प्राचीनतम उगाय जाने वाले पौधों में से एक है जिसे पांच हजार से भी ज्यादा वर्षों से उगाया जा रहा है सब्भेता के शुरुवात से ही लसुन का प्रियोग होता रहा है चाहे वो मिस्र का पिरामिड हो या प्राचीनतम मंदर मज़े की बात तो ये है कि वैसी सब्भेताएं जो कभी एक दूसरे के संबर्ख में नहीं आई फिर भी उन्होंने लसुन का प्रियोग अपने उप्चार वा चिकित्सा में किया मिस्र, रोम, चीन, भारत के प्राचीन मेडिकल की पुस्तकों में लसुन के आउशदिय गुणों का विवरण है अजारों वर्षों से विश्व भर में लोग लसुन को स्वास्थिलाब के लिए उप्योग कर रहे है प्राचीन काल से ही लसुन को हर मर्ज की दवा माना गया है कहा गया है कि इससे साधारन सर्दी फ्लू से लेकर लेक तक में फायदा हो सकता है लसुन डाइबेटीस पर नियंतरन करने में मदद करता है लसुन में पाया जाने वाला एलिसीन HBA1C को नियंतरत करने में बेहत कारगर है जो की डाइबेटीस कंट्रोल के लिए बेहत एहम है ये ग्लुकोस टॉलरेंस को समानने स्थर में रखने में मदद करता है लसुन एंटी बैक्टीरियल, एंटी वाइरल, एमम, एंटी फंगल है शोधों से ये प्रमानित हुआ है कि खून में पाया जाने वाला लाल रक्त करन लसुन के योगिकों को प्रोसेस करके उन्हें हाइडरोजन सलफाइड में बदल देता है जो रक्त धम्नियों को रिलाक्स करता है तथा रक्त प्रवा को बढ़ाता है बावजूद इन सबके कच्चे लसुन की अपनी खामिया है कच्चा लसुन पेट के एसिट से नश्ट हो जाता है ये आंतों के एपिधेलियल कोशिकाउं द्वारा अब घठित हो जाता है ये शरीर के पी एच से प्रभावित होता है ये बद्बू एमम मुक्त दुरगंद देता है इन सबका उपाई है सौ प्रतिशत स्टेबिलाइस्ट अलिसीन एलिसीन लसुन का प्रमुक्ट जैविग Constant है जिसमें औशिधीर गोरण होते है सौ प्रतिशत स्टेबिलाइस्ट अलिसीन यॉरोपियन विग्यानिक डॉक्टर पीटर जौसलिंग का विश्कार है इस सौ प्रतिशत स्टेबिलाइस्ट एलिसीन को लेकर यॉरोपियन विग्यानिक डायबिटी स्केर के लिए एक अनुखा फॉर्मिलेशन तयार किया है जिसका नाम है डायबालाइफ डायबालाइफ का अर्थ है मदुमेर रहित सिंदगी की ओर डायबालाइफ एक आयुरवेदिक औशधी है ये डायबिटी स्पीडित लोगों के लिए एक प्रक्रतिक पत्थ है तथा बाकी सब के लिए बेहत स्वास्तिप्रद है एक छोटा सा 210 मिलिग्राम का कैपसूल कच्चे लसुन की 36 कलियों को उखाने के बराबर है डायबालाइफ अनुसंधान पर आधारित तथा जबरदस हर्बल घटकों से बना है ये पांच बहतरीन घटकों से बना है सौ प्रतिशत स्टेबिलाइजड ऐलिसीम, करेला या बिटरगार्ड, दालचीनी या सिनिमन, अल्फा लिपोईग एसेड एवं क्रोमियम पिकोलिनेट, डायबालाइफ की विशेशताएं या यूएसपी डायबालाइफ डायबेटीस केर के क्शेत्र में एक आविशकार है भारत में पहली बार अनुसंधान आधारत एवं चमतकारी प्रोड़क्ट सौ प्रतिशत स्टेबिलाइजड ऐलिसीन से बना सौ प्रतिशत शुद्ध शाकाहारी कैपसूल में बना UK ग्रास प्रमानित खटकों से बना नौन GMO खटकों से बना पेटेंटिड फॉर्मिला UK GMP अनुमोदित गुणी खटकों से बना EJNR द्वारा सत्यापित खटक MHRA द्वारा अनुमोदित खटकों से बना Documented Clinical Trial Market में एकलौथा प्रॉड़क्ट कोई competition नहीं विश्व के कई अन्य देशों में मौझूद पूरी तरह से प्रक्रतिक कोई दुश परिनाम नहीं डाइवर लाइफ डाइबिटीस के लिए खास तोर पर बनाया किया हमारा पहला फार्मिला है इसके अंदर अन्य घटक है लेकिन अलिसिंग स्पस्टता मुख्य घटक है जो टाइब वन एम टाइब टू डाइबिटीस में बेहत प्रभावी है HBA-1C को नियंतरत करने में अलिसिं बेहत कारगर है HBA-1C हिमोग्लोबिन के साथ जुडने वाले ग्लुकोस का मापन है जो डाइबिटीस कंट्रोल के लिए बिलकुल एहम है डाइबा लाइफ में मौजूद दूसरे अन्य खटक भी बेहत फाइदेमन हैं जो शरीर में इंसुलिन प्रतिरोद को कम करने में मदद करते हैं तथा ग्लुकोस टॉलरेंस की सामानने स्थिती को सुनेश्चित करते हैं डाइबा लाइफ का उदेश्य प्री डाइबिटिक लोगों को डाइबिटिस से बचाना है डाइबा लाइफ पाचिन ट्रक्रिया में से ज्यादा न्यूटिंट वा विटामिन्स अफशोशित कराता है तथा इंसुलिन प्रतिरोद को कम करता है जिससे की प्री डाइबिटिक स्थिती में कमी आती है डाइबा लाइफ सब के लिए फाइदे मंद है डाइबा लाइफ ब्लड शुगर के लेवल को कम करने में मदद करता है डाइबा लाइफ कॉलस्टरॉल को नियंतरत करने में मदद करता है डाइबा लाइफ एम्यूनिटी या प्रतिरक्षा को बढ़हाता है डाइबालाइफ ब्लड प्रेशर को नियंतरत करने में भी मदद करता है डाइबालाइफ का R&D, एमन प्रोसेसिंग, अध्याधुने तक्नीकी योगत सन्यंत्रों में किया गया है करता हुन देसे कि अधिनग凌नग करता है डाइबालाई मधुमेह रहिद सिंदकी की ओर